नमस्कार, आप देख रहे हैं The News15 और आपके साथ मैं सुम्बिका। 2024 के आने तक कुछ बेहतर हुआ हो या ना, लेकिन देश के लगभग 24.8 करोड़ लोगों का गरीबी से पीछा छूट गया, जो कि अपने आप में ही एक बड़ी कामयाबी है। नीति आयोग ने सोमवार यानी 15 जनवरी को एक रिपोर्ट में कहा कि 9 साल से 2022 से 24.82 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकले, जिसमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार के सबसे बड़ी गिरावट देखने को मिली। वहीं नीति चर्चा पत्र के अनुसार भारत में बहुआयामी गरीबी 2013 से 2024 में 29.17 परसेंट से घटकर 2022 से 2023 में 11.28 परसेंट हो गई, जो 17.89 परसेंट अंकों की कमी दर्शाती है। इस अवधि के दौरान लगभग 24.82 करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर निकल गए। नीति आयोग के मेंबर रमेश चंद और सीनियर एडवाइजर योगेश सूरी की तरफ से तैयार पेपर में दावा किया गया कि अगले आने वाले साल 2024 से 2025 तक भारत में गरीबी आबादी का परसेंटेज सिंगल डिजिट में आ जाएगा। पेपर लिखने वालों का यह भी दावा है कि भारत 2030 तक अपने सभी आयामों में गरीबी को आधा करने के लक्ष्य से काफी आगे है। पेपर में कहा गया एमपीआई यानी कि multidimensional poverty इंडेक्स के सभी 12 इंडिकेटर्स में इस ड्यूरेशन के दौरान बढ़िया सुविधार देखा गया। एमपीआई की रिपोर्ट के मुताबिक सबसे ज्यादा गरीबी उत्तर प्रदेश में कम हुई है, जहां 5.94 करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। लिस्ट के दूसरे स्थान पर बिहार है, जहां 3.77 करोड़ लोग गरीबी से बाहर आए हैं। इसके बाद मध्य प्रदेश का स्थान है, जहां 2.30 करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले। और फिर आता है राजस्थान। राजस्थान में 1.87 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी के दायरे से बाहर निकले। शोध पत्र के मुताबिक मोदी सरकार की नीतियों और योजनाओं ने गरीबी कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इनमें पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना, उज्ज्वला योजना, सौभाग्य योजना, पीएम आवास योजना, स्वच्छ भारत मिशन, जल जीवन मिशन आदि शामिल है। इनके अलावा प्रधानमंत्री जन धन योजना, मुद्रा योजना जैसे प्रमुख कार्यक्रमों के वित्तीय समावेशन में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। आयुष्मान भारत, मातृ स्वास्थ्य संबंधी विभिन्न कार्यक्रम, पोषण अभियान और एनीमिया मुक्त भारत जैसी उल्लेखनीय पहलों ने स्वास्थ्य सुविधाओं तक पहुंच में उल्लेखनीय वृद्धि की है, जिससे अभाव में काफी कमी आई। प्रधानमंत्री narendra modi ने नीति आयोग की इस रिपोर्ट की तारीफ की है। सोशल मीडिया में नीति आयोग के पोस्ट को शेयर करते हुए उन्होंने एक पोस्ट किया। इस पोस्ट में उन्होंने कहा कि यह रिपोर्ट काफी उत्साहजनक है। यह समावेशी विकास को बल देने और अर्थव्यवस्था में परिवर्तनकारी बदलाव लाने की सरकार की प्रतिबद्धता को दर्शाती है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि सरकार समृद्ध भविष्य के लिए समग्र विकास की दिशा में काम करने जा रही है। अब आपको बताते हैं कि आखिर कैसे तय होती है गरीबी।
गरीबी का मतलब होता है उस व्यक्ति के पास पर्याप्त मूलभूत संसाधनों की कमी होना। अगर किसी को भोजन, रहने के लिए घर, पहनने के लिए कपड़े तक के लिए संघर्ष करना पड़े तो उसे गरीब कहा जाता है। हालांकि सरकारी परिभाषा में अभी तक गरीबी को ठोस तरीके से परिभाषित नहीं किया जा सकता है। भारत में गरीबी को तय करने की कोशिश साल 1960 से की जा रही है। अलग-अलग सरकारों ने इसके लिए अलग-अलग कमेटियां बनाई। इन कमेटियों ने अपने-अपने हिसाब से गरीबी के मानक तय किए। अब आपको बताते हैं कि किन देशों में सबसे ज्यादा गरीबी देखने को मिल रही है। न्यूनतम मजदूरी पर एक रिपोर्ट के मुताबिक जिन देशों में सबसे ज्यादा गरीबी है उनमें दक्षिण सूडान सबसे ऊपर है। यह गरीबी की दर 82% के पार है। वहीं इक्वेटोरियल गिनी में गरीबी की दर 76% से ऊपर है। इसके बाद जिस देश का नाम आता है वो है इसके बाद जिस देश का नाम आता है वो है मेडागास्कर। यहाँ गरीबी की दर 70% है। वहीं गिनी बसाऊ और इरिट्रिया जैसे देशों की बात करें तो यहाँ भी गरीबी 69% के पार है। तो आज की हमारी इस जानकारी में बस इतना ही। इसी के साथ आप देखते रहिए The News15. वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।